जा रहा है। A solid consisting of a right circular cone of height 120 centimeter and radius 60 centimeter standing on a hemisphere of radius 60 centimeter is placed upright in a right circular cylinder full of water. पहले इतनी बात को समझते हैं कि यहाँ पर क्या कहा गया है। यहाँ पर पहले मैं फिगर बना देती हूँ, फिर उसके थ्रू समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर ऐसा कहा गया है कि एक राइट सर्कुलर कॉन है जिसकी हाइट 120 सेंटीमीटर है और रेडियस 60 सेंटीमीटर है। तो ये हमारा एक सर्कुलर कॉन है जिसकी हाइट हमारी 120 सेंटीमीटर है और इसकी जो हमारी रेडियस है 60 सेंटीमीटर है। अब यहाँ पर क्या बोला गया है कि ये हमारा जो कॉन है हेमिस्फीयर के ऊपर रखा हुआ है। अब इस हेमिस्फीयर की जो रेडियस है वो भी सेम होगी, यानी कि 60 सेंटीमीटर ही रहेगी। अब आगे कहा गया है कि इस ये जो हमारा पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट है ये सॉलिड है, यानी कि पूरा का पूरा अंदर से ठोस है। अब कहा गया है कि इस पूरे ऑब्जेक्ट को एक सिलेंडर के अंदर डाला गया है जो कि पूरा का पूरा पानी से भरा हुआ है और इस ऑब्जेक्ट को सिलेंडर के अंदर कुछ इस तरह से डाला गया है कि ये जो हमारा सॉलिड है इसका बॉटम और इस सिलेंडर का बॉटम दोनों ही एक दूसरे को टच कर रहे हैं। अब यहाँ पर हमें फाइंड करनी है volume water left in the cylinder, यानी कि इस ऑब्जेक्ट को डालने के बाद सिलेंडर के अंदर जितना पानी बचा है उस बचे हुए पानी की वॉल्यूम को हमें फाइंड करना है। और यहाँ पर if the radius of the cylinder is 60 centimetre, यहाँ पर सिलेंडर की जो रेडियस है वो भी हमें 60 सेंटीमीटर दी गई है और इस पूरे के पूरे सिलेंडर की हाइट 180 सेंटीमीटर हमें गिवन है। तो ये क्वेश्चन भी हमारा लास्ट वाले क्वेश्चन की तरह ही है। यहाँ पर हमें बताना क्या है कि हमारे सिलेंडर के अंदर इस ऑब्जेक्ट को डालने के बाद कितना पानी बचा है। अब जब हमारा ये ऑब्जेक्ट सॉलिड है, यानी कि जितनी इस ऑब्जेक्ट की हमारी वॉल्यूम होगी उसी वॉल्यूम के इक्वल पानी हमारा बाहर गिर गया होगा। तो इस इसका मतलब क्या होगा कि जो इसके अंदर पानी बचेगा तो उसकी वॉल्यूम को हम कैसे फाइंड करेंगे, इस पूरे की पूरी सिलेंडर की वॉल्यूम के अंदर से माइनस कर देंगे इस सिलेंडर की वॉल्यूम को। फिर से बता दूँ कि ये हमारा पूरा का पूरा सिलेंडर पानी से भरा हुआ था और इस सॉलिड ऑब्जेक्ट को डालने के बाद जितनी इस सॉलिड ऑब्जेक्ट की वॉल्यूम थी उतना ही पानी इसका बाहर निकल गया। अब कितना पानी बचेगा, उस पानी को निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि इस पूरी सिलेंडर की वॉल्यूम के अंदर से इस पूरे के पूरे सॉलिड की वॉल्यूम को हम अपना माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहली चीज़ क्या लिखेंगे कि volume of water spilled out, यानी कि जितना पानी हमारा बाहर गिरा है वो किसके इक्वल है, इस सब्सटेंस की वॉल्यूम के इक्वल। तो यहाँ पर हम लिखेंगे volume of substance goes in, यानी कि ये जो सब्सटेंस हमारा इसके अंदर डला हुआ है, बाहर जितना हमारा पानी गिरा है, इन दोनों की ही वॉल्यूम एक दूसरे के इक्वल है। तो यहाँ पर हम अपने पानी को निकालने के लिए कि अंदर सिलेंडर में कितना पानी बचा, क्या करेंगे कि पूरे के पूरे सिलेंडर की वॉल्यूम के अंदर से इस पूरे ऑब्जेक्ट की वॉल्यूम को माइनस करेंगे। पर ये पूरा ऑब्जेक्ट किन दो चीज़ों से मिलकर बना है, वॉल्यूम ऑफ कॉन और वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर से। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का हमारा फार्मूला क्या होता है, आप पाई आर स्क्वायर एच, बीच में आया हमारा माइनस वॉल्यूम ऑफ कॉन का फॉर्मूला क्या होता है हमारा one by three pi R square H, क्योंकि हमारी कॉन की रेडियस भी है और हाइट भी है, इसलिए एक को हम कैपिटल के अंदर ले लेते हैं और वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर की भी हमारी रेडियस है और हाइट है, तो सिर्फ रेडियस है हाइट नहीं है, तो इसका फार्मूला होता है हमारा two by three pi R के अंदर क्यूब। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि अभी पाई आर स्क्वायर एच को अपना एज इट इज़ लिखेंगे। अब यहाँ पर से हम हमारी जो वैल्यू कॉमन है उसे कॉमन लेंगे, यानी कि one by three pi R square और one by three pi R square यहाँ पर कॉमन है। कैसे, ध्यान से देखेंगे, one by three pi R square को हमने कॉमन लिया, इधर की साइड से क्या बचा हमारे पास एच प्लस इधर की साइड से वन बाई थ्री को बाहर ले लिया था तो यहाँ पर बचा हमारे पास बस टू, और आर क्यूब में से आर स्क्वायर हमने बाहर की साइड लिखा था तो यहाँ पर क्या बचा हमारे पास सिंगल आर. अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि pi R square H minus को भी एज इट इज़ रखा रहने देंगे, पहले इसकी वैल्यूज़ को पुट करेंगे, यानी कि twenty two by seven radius क्या है यहाँ पर हमारी कैपिटल आर की सिक्सटी है, क्योंकि सिलेंडर की भी कॉन की भी और हमारी हेमिस्फीयर की भी दोनों की ही रेडियस सेम है, तो यहाँ पर लिखेंगे इंटू के अंदर सिक्सटी इंटू के अंदर सिक्सटी। अब height of object, height of object क्या है यहाँ पर हमारी, हाइट ऑफ कॉन क्या है यहाँ पर हमारी वन ट्वेंटी, तो यहाँ पर लिखेंगे one twenty plus two as it is और रेडियस क्या है यहाँ पर हमारी सिक्सटी। तो पहले इसे सॉल्व करेंगे, वन बाई थ्री इंटू के अंदर twenty two by seven, sixty into के अंदर sixty, one twenty plus two को सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा हमारा वन ट्वेंटी। अब इन दोनों वैल्यूज़ को आपस में प्लस करेंगे तो प्लस होकर आएगा यहाँ पर हमारा ये वन ट्वेंटी और वन ट्वेंटी टू फोर्टी। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये कट होगा हमारा थ्री वन सा थ्री एट सा, यहाँ पर आ गया हमारा ज़ीरो। अब यहाँ पर हम इसकी पहले वैल्यूज़ को पुट करेंगे, twenty two by seven into के अंदर सिक्सटी इंटू के अंदर सिक्सटी, यानी कि ये वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर है और इसकी रेडियस भी हमें सिक्सटी दी हुई थी। और यहाँ पर हमारी हाइट कितनी है सिलेंडर की, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, सिलेंडर की जो हाइट है हमारी वन एट्टी हमें गिवन है, तो यहाँ पर लिखेंगे इंटू के अंदर one eighty minus one by, यहाँ पर तो अभी मैंने इसको कैंसिल आउट किया था, तो इंटू के अंदर बचा हमारा यहाँ पर twenty two by seven into sixty into के अंदर सिक्सटी इंटू के अंदर एट्टी। तो अब हम क्या करेंगे कि अपने क्वेश्चन को इजी करने के लिए जो जो कॉमन है उसे कॉमन लेंगे। तो यहाँ पर हमारी इधर से ये तीन वैल्यू और इधर की साइड से भी ये तीनों वैल्यू दो बार हैं, तो हम इन दोनों को क्या करेंगे कि अपना एक बार लिखेंगे, यानी कि twenty two by seven sixty into के अंदर सिक्सटी को एक बार, इधर की साइड से हमारे पास क्या बचा वन एट्टी, बीच में माइनस का साइन और इधर से क्या बचा हमारे पास एट्टी। तो ये होगा हमारा twenty two by seven into में सिक्सटी इंटू सिक्सटी, ब्रैकेट का मतलब इंटू, और यहाँ पर आया हमारा हंड्रेड। अब यहाँ पर हमारी कोई भी वैल्यू कैंसिल आउट नहीं होती है तो इन सबको आपस में मल्टीप्लाई करके सेवन से डिवाइड कर देंगे तो आंसर आएगा हमारा one one three one four two eight point fifty seven centimetre cube. तो यहाँ पर हमारा जितना पानी बचा था उसकी क्वांटिटी यानी कि वॉल्यूम आ गई है, पर ये हमारी सेंटीमीटर में आई है। अब इसे हम क्या करेंगे, अपना मीटर के अंदर कन्वर्ट करेंगे, यानी कि वन मीटर किसके इक्वल होता है हमारा हंड्रेड सेंटीमीटर के इक्वल होता है, यानी कि वन सेंटीमीटर किसके इक्वल होगा हमारा वन बाय हंड्रेड मीटर के इक्वल होगा। अब यहाँ पर हमें इसको क्यूब में चेंज करना है तो दोनों साइड पर हमारा क्यूब आया, तो ये क्या हो जाएगा हमारा one centimetre is equal one के अंदर हंड्रेड इंटू के अंदर हंड्रेड इंटू के अंदर हंड्रेड, क्योंकि यहाँ पर हमारा क्यूब है इसलिए हंड्रेड हमारा थ्री टाइम्स आया। अब हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा आंसर आया था इस आंसर को यानी कि one one three one four two eight point five seven को इंटू करेंगे इस पूरे के पूरे से, क्योंकि हमें मीटर क्यूब के अंदर चेंज करना है। तो ये होगा हमारा हंड्रेड इंटू में हंड्रेड इंटू के अंदर हंड्रेड। यहाँ से पॉइंट को कैंसिल आउट करेंगे तो दो ज़ीरो और बढ़ जाएंगे। तो इसका मतलब क्या होगा, पहले पूरी वैल्यू को उतार देते हैं, one one three one four two eight five seven, कितने ज़ीरो हैं, एट ज़ीरो, तो एट यूनिट के बाद point one two three four five six seven और एट, तो आंसर आ जाएगा हमारा यहाँ पर मीटर क्यूब के अंदर। अब ये क्वेश्चन यहाँ पर हुआ हमारा।